हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और हर हर महादेव, शंभू शंभू। तो मैं आज फिर से एक रीडिंग कर रही हूँ और जिसका थीम है कि आपकी किस्मत में क्या लिखा है जो आपको मिलकर रहेगा। ओके, ये डेस्टिनी देखो हमारी आ, उसमें सब कुछ लिख चुका है। ओके, और जो वो आपको मिलना ही मिलना है। कहते हैं ना कि किस्मत का लिखा हुआ कहीं नहीं जाता। तो मेरा आज का रीडिंग का थीम वही है कि जो आपकी किस्मत में लिखा हुआ है वो मिलकर रहेगा। तो क्या लिखा हुआ है? ओके, तो मैं आज वही जानने की कोशिश करूँगी और वही आपको बताने की कोशिश करूँगी। ओके, और ये रीडिंग टाइमलेस है, जनरल रीडिंग है। आप अपनी अपनी सिचुएशन से वहाँ पर मैसेज लेंगे। ओपन रखें अपने आप को, खुला रखें। जितना कहते हैं ना खुले दिमाग से चीज़ों को हम देखते हैं उतनी चीज़ें क्लियरिटी के साथ हमें समझ में आती हैं। ओके, तो मैं यहाँ पर टू पाइल रखूँगी, उसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है। आज मैंने पाइल पहले से नहीं रखी है, मैं अभी रखूँगी, उसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है। ओके, और पीस से, शांति से टाइमलेस रीडिंग होगी। आप इसको कभी भी देख सकते हो जब भी आपको मिलती है, यानी कि ईश्वर और ब्रह्मांड यूनिवर्स आपको वहाँ पर वो मैसेज, वो चीज़ें आपको बताना चाहते हैं। ठीक है, और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। और इसका पाइल का मैं अपना टाइम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर देती हूँ, वहाँ से आप देख लेना। और जिसे भी personal reading चाहिए उसका मेरा whatsapp number है, वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख लीजिएगा। ओके, तो मैं पाइल आपके सामने रखती हूँ अभी। यहाँ पर मैंने टू पाइल रखी हुई है। Okay, pile number one and pile number two. इसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है आराम से, पीस से, शांति से, और कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। ठीक है, अगर आपको लगता है कि मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, मैं पाइल एक चूज़ नहीं कर पा रहा हूँ, तो आप पूरी रीडिंग भी यहाँ पर देख सकते हो। ओके, इसमें किसी ने कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछा था कि क्या हम दोनों दोनों पाइल हमें अट्रैक्ट करती हैं, तो क्या हम दोनों पाइल को चूज़ कर सकते हो? आप बिल्कुल कर सकते हो। गाइडलाइंस और मैसेज के रूप में आप पूरी रीडिंग भी यहाँ पर देख सकते हो। ओके, तो ये है pile number one victory, pile number one, and pile number two happy family. Okay, ये पाइल नंबर टू। तो इसमें से आपको एक सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं रीडिंग यहाँ पर स्टार्ट करती हूँ पाइल नंबर वन विक्ट्री से।
हाय पाइल नंबर वन तो जिसने ये विक्ट्री का कार्ड चूज़ किया था उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और pile number one please video को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करो। और जिसने किया उसे थैंक यू, जिसने नहीं किया प्लीज़ वो ज़रूर करना। और जिसे भी personal reading चाहिए वो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है मैंने। ओके, तो यहाँ विक्ट्री का कार्ड के आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा है जो आपको मिल के रहेगा। मतलब यहाँ पर देखिए, मैं अभी इंट्यूटिवली यही मैसेज आपके लिए पिक कर रही हूँ कि आप बहुत ज़्यादा अपनी चीज़ों के ऊपर टाइम लगा रहे हो, बहुत ज़्यादा एक काफ़ी टाइम से आप अपनी चीज़ों का वेट कर रहे हो, एक सक्सेस का वेट कर रहे हो, एक ग्रोथ का वेट कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। कोई चीज़ें हैं डेफिनेटली आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि बहुत ज़्यादा अबंडेंस है, बहुत ज़्यादा आपको किसी चीज़ के ऊपर काम करना है, कर्म करना है, कहते हैं ना कर्म कांड, वो सबसे पहले पाइल नंबर वन आपके लिए यहाँ पर यही आ रहा है कि जितना आप कर्म कांड करोगे, कर्म करोगे, मेहनत करोगे, उसका यहाँ पर फ्रूट आपको ज़रूर दिया जाएगा। पाइल नंबर वन, आप बहुत ज़्यादा एक ऐसे पर्सन मुझे लग रहे हो कि एक, एक थोड़ा सा ज़िद्दीपन मुझे यहाँ पर आपके लिए नज़र आ रहा है कि हाँ, मुझे एक बहुत ज़्यादा आप पैशनेट एनर्जी लग रहे हो। पैशनेट एनर्जी क्या होती है ना कि देखो आ, किसी भी चीज़ को शिद्दत से चाहना, उसके पीछे लगना, उसके लिए मेहनत करना, और जब तक वो उस चीज़ को हम पा नहीं लेते, जब तक हम उस चीज़ को अचीव नहीं कर लेते, तब तक शायद मुझे नहीं लगता है कि आप कुछ इस मतलब एक रुक के रेस्ट लेते होगे या कुछ एक कहते हैं ना कि हाँ थोड़ा सा आप ये कर लिया, अब थोड़ा सा मैं रेस्ट लेता हूँ। नहीं, यहाँ पर नहीं है, क्योंकि आप जानते हो शायद कि आपको कब चीज़ें कहाँ से मिलनी है, ठीक है। कब देखो कभी-कभी क्या होता है ना कि डेस्टिनी में जो लिखा हुआ है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन भगवान कहते हैं वो मिलेगा जब भी जब उसके लिए आप तैयार होगे। ओके, जब उसके लिए तैयार हो जाओगे जो लिखा है, मानो आपको दे दी, बहुत सारी चीज़ें दे दी और उसकी वैल्यू नहीं पता, उसकी कद्र नहीं कर पा रहे हो आप, जो चीज़ें आपके पास आना चाहती, जो डेस्टिनी में लिखा हुआ है वो पर्टि लिखा हुआ है सब कुछ, लेकिन उसके लिए आपको पहले अपने आप को रेडी करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। बहुत ज़्यादा आप काम कर चुके हो और कर भी रहे हो, बहुत ज़्यादा आप शायद एक फाइनेंशियली चीज़ों के ऊपर वर्क कर रहे हो या अपनी ग्रोथ के ऊपर, अपनी सक्सेस के ऊपर, या मेडिटेशन, ध्यान, योगा कुछ कर रहे हो आप यहाँ पर, लेकिन हाँ उसमें आपको सक्सेस कहते हैं ना, क्योंकि कर्म करने वाला इंसान भगवान उसको फ्रूट अवश्य देता है, उसके कर्मों का फल उसे अवश्य मिलता है। तो यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि जितना आप मेहनत करोगे, जितना आप हार्ड वर्क करोगे, उसमें आपको सक्सेस, सफलता यहाँ पर आपको ज़रूर दी जाएगी। ओके, ये कार्ड से था आपके लिए। अब मैं देखती हूँ टेरो से कि टेरो क्या बोलते हैं आपके लिए।
ठीक है, आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा हुआ है जो आपको मिल के रहे। Thank you just thank you thank you so much thank you thank you thank you so much. यहाँ पर देखो एट ऑफ वैंड्स, ये कार्ड्स आपका यही बता रहा है कि आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा हुआ है। बहुत ज़्यादा मैं अभी इस कार्ड से मैंने आपको बताया, जो इस कार्ड से मैं बता चुकी हूँ सेम वही कार्ड से ये एट ऑफ वैंड्स सक्सेस का, ग्रोथ का, अपॉर्चुनिटीज़ का। आप बहुत स्पीड से इन सब चीज़ों की तरफ यहाँ पर जा रहे हो। क्यों? क्योंकि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस मैं यहाँ पर देख रही हूँ, शायद कुछ चीज़ों को आपने अचीव भी किया है। ज़रूरी नहीं है कि बहुत आ, मतलब एक बड़ी बड़े पैमाने पर उस चीज़ को लिया है। यहाँ पर छोटी छोटे छोटे टुकड़ों टुकड़ों में भी वो चीज़ें मिल सकती हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपके लिए पाइल वन ये भी देख रही हूँ कि जो चीज़ें आपको मिल रही हैं, शायद पहले आप उन सब चीज़ों से बहुत दूर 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 तक कोई नाता नहीं था उन सब चीज़ों का, बहुत ज़्यादा उन सब चीज़ों के लिए आप शायद काफ़ी मेहनत करते हुए नज़र आ रहे हो मुझे, काफ़ी हार्ड वर्क, लेकिन फाइनली आपने वो कहते हैं ना कि कर्मों का फल भगवान देता है। फिर मैं वही बोलूँगी पाइल वन आपके लिए कि आप आप कर्म कांड वाले इंसान हो, आप सोल हो ऐसी कि जो अपनी मेहनत के, अपने मेहनत के बलबूते पर आप करना चाहते हो और उसी में आपको खुशी वही है। मुझे ऐसा लग रहा है किसी आप, मुझे नहीं लगता है कि किसी के लेने से या किसी के देने से आप खुश होते होगे। आपको ये है कि जो कुछ मिलना है हमें वो भगवान के ज़रिए मिलेगा या खुद अपने ज़रिए यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा शायद आपने करियर में आगे की तरफ डेस्टिनी में आपके ये लिखा है कि आपके करियर में काफ़ी ग्रोथ है, सक्सेस है, अपॉर्चुनिटीज़ है, मौके हैं, अवसर है, जिसको आप खूबसूरती से आप बहुत स्पीड से आप उसकी तरफ जाओगे और आपको उसमें सक्सेस ज़रूर मिलेगी यहाँ पर। ठीक है, देखते के पाइल नंबर वन आप है ना, आपका हमेशा मैं यहाँ पर फिर वही कहूँगी कि आप शायद आ, अगर कुछ सिचुएशन आपकी ऐसी भी आ जाती होगी कि हाँ थक जाते हो, थोड़ा सा रेस्ट ले लेती हूँ, लेकिन वो कहती है ना हमारी स्पिरिट्स, हमारी आत्मा शायद वो आपको बैठने नहीं देती है, वो आपको रेस्ट लेने नहीं देती है। वो कोई ना कोई है जो आपको पुश करता रहता है पीछे से कि हाँ बच्चे थोड़ा सा और चलना है, थोड़ा सा और चलना है, बस यहीं पर आपको सब कुछ मिलना है। ओके, तो वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर देख रही हूँ। एक, एक आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस ज़बरदस्त एक आप देखोगे कि हाँ आपकी डेस्टिनी में है कि जब जब आप शायद रुक जाओगे, जब जब आप शायद अपने आप को लो फील करोगे, तो सडनली एक आपके अंदर से चीज़ें आती होंगी, आप फिर से उठते होगे, फिर से खड़े होते होगे और फिर चल, चलते होगे यहाँ पर। ठीक है, ये, ये क्यों? क्योंकि आपको है ना आगे बढ़ने में, आगे की तरफ देखने में और बहुत सारी चीज़ों को, नई नई चीज़ों को काम करने में आपको शायद बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा पैशनेट हो और पैशनेट एनर्जी का भी बैठने पे बिलीव नहीं करती है। वो हमेशा कुछ नया, कुछ नया, कुछ नया करना उसे अच्छा लगता है, ठीक है। और उसको देर सवेर यहाँ पर सक्सेस भी मिलती है। पेज ऑफ वैंड्स डेफिनेटली आपकी डेस्टिनी में यहाँ पर लिखा है कि जिस चीज़ को भी आप करोगे, जिस चीज़ के ऊपर भी आप अपना समय लगाओगे, जिस चीज़ के ऊपर भी आप आ, कहते हैं ना कि हाँ ये मुझे लेना है, तो उस चीज़ को जब हम करने के लिए तैयार हो जाते हैं तो डेफिनेटली उस चीज़ में हमें सक्सेस मिलती है। वो चाहे अब आपकी फाइनेंशियली ले लो या करियर वाइज ले लो या खुद की अपनी ऐसी चीज़ों के प्रति ले लो जहाँ पर शायद आप वर्क करना चाहते हो, ठीक है। आपका फोकस हमेशा, फिर मैं ये कहूँ, आगे की तरफ रहता है और डेस्टिनी में आपका लिखा है कि आपको बहुत कुछ आगे की तरफ जाना है, आगे की तरफ बढ़ना है और कुछ यहाँ पर करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। ओके, यहाँ पर आपको है ना एक, मैं ये कहूँ कि आपकी डेस्टिनी में बहुत ही लिखा हुआ है कि सक्सेस है, सफलता है और बहुत ज़्यादा आप उन सब चीज़ों को अपनी तरफ आते हुए भी देखते हो कि हाँ मुझे ये सब चीज़ें लेनी है और जब देखते हो कि कुदरत मुझे दे रहा है, मुझे सर्व कर रहा है, मुझे बता रहा है, तो मैं क्यों पीछे हटूँ, मैं क्यों इन सब चीज़ों को मिस करूँ। तो वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर देख रही हूँ। थ्री ऑफ कप्स डेफिनेटली आपकी, कहते हैं ना कि जब हमारा <laughs> जब भगवान मेहरबान तो फिर क्या है। ओके, यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में डेफिनेटली लिखा हुआ है कि बहुत ज़्यादा सक्सेस है, ग्रोथ है और उन सब चीज़ों को लेकर आप काफ़ी हैप्पी हो रहोगे, खुश रहोगे और कहीं ना कहीं आपकी डेस्टिनी में ये सब चीज़ें भी लिखी हुई हैं कि आप है ना अंदर से बहुत ज़्यादा खुश रहते हो। आप चाहे कुछ भी वर्क करते हो, चाहे कैसे भी करते हो, लेकिन खुशी खुशी शायद उन सब चीज़ों को लेकर आगे की तरफ बढ़ना, आग, उस वर्क को काम करना, कहते हैं ना कि जिस काम में पॉजिटिविटी है, जिस काम को हम शिद्दत से करते हैं, लगन से करते हैं, डेफिनेटली उसमें हमें सक्सेस मिलती है, उसमें हमें सफलता मिलती है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा आप कहते हैं ना कि जब हमें कोई चीज़ मिल जाती है, आपकी डेस्टिनी में वही लिखा हुआ है कि आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते हुए उस चीज़ को अचीव करते हो और फिर उसका कहते हैं ना आनंद लेना, उसकी खुशबू को सूंघना, उसे फील करना, उसे महसूस करना कि हाँ फाइनली मैं इस यहाँ तक जो कुछ किया है ये मैंने अपने बलबूते पर किया है। लेकिन वो क्यों? क्योंकि ये सब चीज़ें आपकी डेस्टिनी में लिखी हैं, इसीलिए आप इतनी इतनी खूबसूरती से आप इतना अच्छा सब कुछ कर लेते हो, क्योंकि ये कहते हैं ना कि जो हमारी चीज़ें लिखी हुई होती है लेकिन वो किस तरीके से मिलती है डिपेंड वो करता है। ये मैं कहूँ कि आपको ये जो सक्सेस है, ये अपॉर्चुनिटीज है, ये खुशियाँ हैं, आपको इतनी इजीली नहीं दी गई हैं, क्योंकि आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि जो चीज़ें भी आपके पास आएंगी ना वो इतनी इजीली नहीं आने की यहाँ पर। क्यों? क्योंकि उसमें आपको काफ़ी मेहनत करनी है, काफ़ी अपना समय उन सब चीज़ों के लिए लगाना है, काफ़ी आपको पीस और शांति में यहाँ पर रखना है, ठीक है। शायद पास्ट में आपकी डेस्टिनी में ये भी लिखा है कि आपको बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों को, कोई भी चीज़ आपको, आप अगर आपको लेना है, आपकी लाइफ में आपको देखना है, सक्सेस देखनी है, तो बहुत सारी चीज़ों को आपको अपनी लाइफ से टाटा बाय बाय भी करना है यहाँ पर। आपको मतलब एक कहते हैं ना कि आपकी डेस्टिनी में बहुत ज़्यादा ये भी लिखा हुआ है कि आप है ना एक टाइम पर आप अपने आप को काफ़ी अकेला महसूस करोगे, काफ़ी एक ऐसा महसूस करोगे जहाँ पर आ, कुछ भी नहीं है, ना पीस है, ना शांति है, ना एकांत वातावरण में आप शायद रहना ज़्यादा पसंद करोगे। एकांत की एनर्जी को आप ज़्यादा रिसीव करोगे आप वहाँ पर। लिटरली यहाँ पर मैं ये देख रही हूँ पाइल नंबर वन के आपका, आप शायद हेल्थ से रिलेटेड या मेंटली या फिजिकली आप जब कहते हैं ना कि जब पूरे डिस्टर्ब हो चुके होते हैं ना, तब हम अपनी चीज़ों के ऊपर फोकस लगाते हैं। डेफिनेटली जब किसी चीज़ को हम कहते हैं ना बस के एंड हो जाना कि हाँ अब मुझे यहाँ से निकलना है, मुझे इस सिचुएशन में नहीं रहना है, मुझे आगे की तरफ बढ़ना है, मुझे सक्सेस की तरफ बढ़ना है, मुझे अपने साथ इंजॉय करना है यहाँ पर। तो आपकी डेस्टिनी में वही है कि आपने किसी एक टाइम को बहुत एक ऐसा समय था आपका, एक ऐसा दौर था आपका जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा शायद अपने आप एक कहते हैं ना अशांति महसूस करना और काफ़ी डिस्टर्ब आप लगे हो। <clears throat> बिल्कुल आप मेरे गले में पता नहीं क्या हुआ है। आपका थ्रोट चक्रा, यस, आपका थ्रोट चक्रा लिटरली यहाँ पर बहुत ब्लॉक था और बहुत ज़्यादा आप मेंटली डिस्टर्ब भी रहे हो। आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि जितना आपके साथ <clears throat> गलत चीज़ें हैं, ओके, गलत चीज़ें हुई हैं आपके साथ। एक समय था आपका जो बहुत ऐसे समय से आप गुजरे हो जहाँ पर आपको एक बिल्कुल टूटा हुआ सा महसूस करा है आपने, लेकिन कहते हैं ना समय फिर से पलटा है, तो आपकी डेस्टिनी में वही लिखा है कि रात के बाद फिर से सवेरा है। ओके, एक साइकिल आप कंप्लीट करोगे, आप दूसरे साइकिल में यहाँ पर जाओगे। और ये ये जो टाइम अब मैं देख रही हूँ आपका पाइल नंबर वन, ये बहुत ज़्यादा आपका पीस का है, शांति का है, ग्रोथ का है, जो कि आपकी डेस्टिनी में यहाँ पर लिखा हुआ है। एक वो एक साइकिल, दो चीज़ें आपकी डेस्टिनी में यहाँ पर ज़बरदस्त देख रही हूँ कि आपको जो कुछ मिलेगा आपकी मेहनत और आपके बलबूते पे मिलेगा। अब कोई भी सक्सेस आपको इतनी इजीली नहीं मिली, उसके लिए बहुत ज़्यादा आपको हार्ड वर्क भी यहाँ पर करना पड़ेगा। लेकिन हार्ड वर्क आप ईश्वर करवाएगा आपसे और करोगे, क्यों? क्योंकि आपको सक्सेस और ग्रोथ की तरफ यहाँ पर जाना है। ये चीज़ें आपकी डेस्टिनी में लिखी हुई है। जितना पेन है, जितना दुख है, उतनी ही आपकी खुशियाँ हैं, उतनी ही आपकी सक्सेस है, उतनी ही आपकी अबंडेंस है। मतलब मैं दोनों को चीज़ों को यहाँ पर मिक्सचर बता रही हूँ आपका। दोनों चीज़ें आपकी है ना इक्वल इक्वल चलनी है यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में आपके लिए यहाँ पर ये भी मैसेज है कि जितना आप एक अपने एक बुरे वक्त में, बुरे दौर में जितना आप अपने आप को बैलेंस करोगे, उतनी ही जल्दी आप उस बुरे वक्त से निकलोगे और उतनी ही जल्दी आप खुशियों की तरफ यहाँ पर जाओगे। ओके, यहाँ पर मैं चक्रा से लेती हूँ आप आपके लिए। Thank you angels, thank you, thank you so much. Enlightenment, बिल्कुल डेफिनेटली यहाँ पर आप है ना, बिल्कुल एंजल्स आपके साथ हैं। यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि एक जब आप अपनी बहुत सारी चीज़ों को हार्ड वर्क करोगे, सक्सेस की तरफ जाओगे और पीस और शांति का रास्ता चूज़ करोगे, जब आप कहते हैं ना कि अपनी चीज़ों को एक बुरे वक्त से आपको निकालेंगे, कौन निकालेंगे? आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि जब आप बुरे वक्त में रहोगे तो ईश्वर आपका साथ ज़रूर देंगे। ईश्वर आपको एक ऐसे रास्ते पर लेकर जाएंगे जहाँ पर आपको पीस है, शांति है, सक्सेस है और आपकी खुशियाँ हैं। क्यों? क्योंकि आपको प्रकाश की तरफ यहाँ पर ले जाया जा रहा है, ठीक है। विक्ट्री है आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है। भगवान का साथ है, उनका सपोर्ट है, उनका एक एक रास्ता और प्रकाश की तरफ यहाँ पर आपको ले जाया जाए। ये आपकी डेस्टिनी में लिखी हुई हैं चीज़ें, ठीक है। जब भी आप नर्वस रहोगे, उदास रहोगे, तो वहाँ पर चीज़ें आपकी खुद ब खुद आप देखोगे कि खुद ब खुद वहाँ पर चीज़ें बैलेंस होती हुई नज़र आ रही हैं, क्योंकि एंजल्स आपको बैलेंस कर रहे हैं, ईश्वर आपको बैलेंस कर रहे हैं। यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि जब भी आप टूटोगे, बिखरोगे, तो कहीं ना कहीं से आपको सपोर्ट ज़रूर मिलेगा, चाहे वो इंसानों का सपोर्ट हो, चाहे आपका खुद का हो, चाहे वो एंजल्स फरिश्तों का हो। लेकिन यहाँ पर भगवान का सपोर्ट मैं आपकी लाइफ में, आपकी डेस्टिनी में स्पेशली यहाँ पर देख रही हूँ और उनका सपोर्ट है भी आपकी, क्योंकि आपने है ना बहुत अपनी एक कहते हैं ना स्ट्रेंथ एक ज़बरदस्त है आपके अंदर, एक मतलब अपने आप को रोकना नहीं, सिर्फ आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ाना है आपको। वो सारी चीज़ें मुझे यहाँ पर नज़र आ रही हैं। जब कहते हैं ना कि सिचुएशन ऐसी आती है कि बस हम हिम्मत हार जाते हैं तब वहाँ पर क्या होता है ना कि हम अपनी पहचान को भूल जाते हैं। आप बहुत ज़्यादा पैशनेट हो अपने काम के लिए, अपनी चीज़ों के प्रति, अपनी अपनी फैमिली के लिए, ठीक है। तो वहाँ पर वो सारी चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं कि जब हम उठते हैं, खड़े होते हैं, तो ईश्वर भी हमारा साथ वहाँ पर देता है। ये आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स इंजॉयमेंट है। आप काफ़ी आपकी डेस्टिनी में ऐसा नहीं है कि हमेशा दुख है, पेन है, परेशानी है या कुछ आपको मिल नहीं रहा है। वो मैं यहाँ पर चीज़ों को इक्वल देख रही हूँ और मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि देखो आपको काफ़ी एक्सपीरियंस लाइफ में शायद करना पड़ा होगा, ठीक है। आपने जितना एक्सपीरियंस करोगे ना, उतना लाइफ में आप सब सक्सेस की तरफ यहाँ पर जाओगे। उतनी ज़्यादा आप अपने बारे में सोचोगे, उतने ही ज़्यादा आप अपनी चीज़ों को समझोगे। तो यहाँ पर वही सारी चीज़ें आपकी मैं देख रही हूँ कि जितना ज़्यादा आपने बहुत सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस यहाँ पर किया है, शायद आपने बहुत सेटिस्फेक्शन भी किया है, सेक्रीफाइस किया है अपनी चीज़ों के साथ, ठीक है। बहुत आपका थ्रोट चक्रा, जो कि मैं देख रही हूँ यहाँ पर लिटरली कि आपका थ्रोट चक्रा यहाँ पर पहले ब्लॉक था, लेकिन यहाँ पर अब बहुत खूबसूरती के साथ आप अब अपनी चीज़ों को यहाँ पर बता पा रहे हो और कह पा रहे हो और निकल पा रहे हो, क्योंकि ईश्वर का साथ बहुत ज़बरदस्त है। आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि जब जब भी बुरा वक्त आएगा, जब जब भी समय आपका ख़राब रहेगा, वहाँ पर प्रभु का साथ आपका ज़रूर मिलेगा और आपको उस सिचुएशन से ज़रूर निकालेंगे और आपको ऐसे रास्ते पर लेके जाएंगे जहाँ पर पीस है, शांति है, जहाँ पर सिर्फ आप अपने साथ यहाँ पर खुश होते हुए नज़र आ रहे हो। ओके, यहाँ पर आपकी एक चीज़ें और नज़र आ रही है मुझे कि आप है ना, जब भी कोई चीज़ें आपको मिलेगी, वो आपको जो डेस्टिनी में आपका लिखा हुआ है पाइल नंबर वन, वो आपको ऐसे नहीं मिलेगा। वो बहुत मशक्क़त और बहुत ज़्यादा आपको उन सब चीज़ों के लिए हार्ड वर्क करना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा है मिलेगा, लेकिन मिलेगा एक टाइम पर मिलेगा और बहुत खूबसूरती के साथ मिलेगा। कहते हैं ना कि जब वो मिलेगा आप शायद अपने आप को संभाल नहीं पाओगे कि वो आपकी डेस्टिनी में बहुत ज़्यादा, क्योंकि सक्सेस है, बहुत ज़्यादा आप एक कहते हैं ना अपना रास्ता खुद बनाना। ओके, आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि आप अपना रास्ता खुद बनाओगे और खुद उन सब चीज़ों को एंजॉय करोगे और खुद उन सब चीज़ों के ऊपर अपनी, अपना दिमाग, अपनी सोच, अपना समय यहाँ पर लगाओगे, तब आपको सक्सेस मिलेगी। और तब जो एक्सपीरियंस करोगे ना आप, वो ज़बरदस्त आपका रहेगा। ये आपकी चीज़ें डेस्टिनी में आपकी लिखी हुई है और आपको इस रास्ते पर चलने के लिए खुद एंजल्स आपका सपोर्ट करते हैं। आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि भगवान का साथ आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है, ओके, जिसकी वजह से आप बहुत आगे तक यहाँ पर जाओगे। ओके, मैं यहाँ पे एनर्जी डेक से लेती हूँ आपके लिए। Thank you universe, thank you. आप बहुत ज़्यादा ईश्वर से आपका कनेक्शन है, जो आप काफ़ी एक आपको बता, बताया जाता है कि हाँ इस, इस रास्ते पर चलना है आपको, इस रास्ते पर यहाँ पर ग्रोथ है, यहाँ पर आपकी खुशियाँ हैं, यहाँ पर आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है। और वो आपको जब भी आप अपने आप को घिरा हुआ सा महसूस करोगे, जब भी आप अपने आप को ऐसा महसूस करोगे कि हाँ मुझे अब किसी की हेल्प की ज़रूरत है, तब तब आपको ईश्वर का सपोर्ट यहाँ पर ज़रूर मिलेगा। ये आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है पाइल वन, ठीक है। यहाँ पर देखो all tied up and goodness of the moon, बिल्कुल यहाँ पर आपके एंजल्स आपको यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा एक ऐसी, जब भी जो अभी मैंने बोला जस्ट ये कार्ड वही है आपके लिए कि जब भी आप अपनी ऐसी सिचुएशन में रहोगे, इमोशनली हर्ट हो या बहुत ज़्यादा आप अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हो या बहुत ज़्यादा आप अपनी चीज़ों को दबा कर रख रहे हो, कह नहीं पा रहे हो, तो डेफिनेटली वहाँ पर आपको एक ऐसी पावर्स में लाया जाएगा, एक ऐसी जगह पर ले जाया जाएगा जहाँ पर पीस है, शांति है और सिर्फ आप हो और आपके भगवान हैं, ठीक है। वहाँ पर सिर्फ आप अपने समय का यूज़ करोगे, उसे समझोगे, उसे उसके ऊपर वर्क करोगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपकी काफ़ी मून की एनर्जी, जो कि मून क्या होता है ना, मन का कारक होता है और जिसका मन अपने अपने उसमें आ जाता है, अपने कंट्रोल में आ जाता है, तो ये लगा लो कि उसकी, उसकी तो नैया पार है, ओके। फिर वो, वो निकल चुका है, बहुत आगे की तरफ यहाँ पर निकल चुका है, जो कि आपकी डेस्टिनी में यहाँ पर लिखा हुआ है, ओके। जो अपना रास्ता खुद बनाता है, जो अपनी चीज़ों के ऊपर काम करता है, भगवान उसका साथ ज़रूर देता है यहाँ पर। फिर जब भगवान जिसका साथ देता है उसको सक्सेस ज़रूर मिलती है यहाँ पर, पाइल वन, ठीक है। मैं यहाँ पर टू कार्ड एंजल ओरेकल से लेती हूँ। आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा है जो आपको मिल के रहेगा। Pile one, thank you, thank you universe, thank you, thank you so much.
यहाँ पर थ्री कार्ड्स निकले हैं। Okay, vision, okay and essentials. आपकी डेस्टिनी में ये भी लिखा हुआ है कि आप है ना जो भी भगवान से प्रेयर करोगे, जो भी प्रार्थना करोगे, सिर्फ आपको करना क्या है, आपको अपनी एनर्जी को बैलेंस रखना, आपका माइंड, आपका बॉडी और आपकी सोल, ये तीनों एक अलाइनमेंट में रहेगी, एक ताल में रहेगी, तब आप जो भी ईश्वर से मांगोगे वो आपको यहाँ पर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैजिक मैनिफेस्टेशन का कार्ड निकला हुआ है। Okay, <clears throat> your dreams, vision and goals are becoming reality and stay focused. यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि बिल्कुल आप अपने अ, जो भी गोल है, आप जो कुछ करना चाहते हो, सिर्फ आप उसके ऊपर ही आपको फोकस लगा कर रखना है, ठीक है। जो भी आप सोचोगे, जो भी आप मांगोगे, वो रियलिटी में कन्वर्ट होकर वो सब चीज़ें आपके पास आएंगी यहाँ पर, ठीक है। सिर्फ क्यों? क्योंकि आप ईश्वर के बहुत ज़्यादा नज़दीक हो जाते हो जब आपका एक चीज़, एक आपका माइंड, आपकी बॉडी, आपकी सोल एक अलाइनमेंट में हो जाती है ना, तब आप ईश्वर से आपका कनेक्शन बहुत जल्दी यहाँ पर बनता है। ओके, तब आप ईश्वर से कुछ भी मांग सकते हो। यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ, आपको बोला जा रहा है कि सिर्फ आप अपनी ट्रू सेल्फ से यहाँ पर जुड़ें, ठीक है। जो भी डार्कनेस है, जो भी आपको चीज़ें रोकती हैं, जो भी आपको डराती हैं, धम धमकाती हैं, उन सब चीज़ों से आपको ऊपर उठना है, ठीक है। आपको लाइट और प्रकाश की तरफ यहाँ पर जाने की ज़रूरत है। और आपके लिए ये भी बोला जा रहा है और लिखा है आपकी डेस्टिनी में ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं कि आपको लोगों को माफ़ करना आना चाहिए और बहुत जल्दी आप लोगों को माफ़ आपकी करना है। अगर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं आपके साथ में जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा टूटे हो, बिखरे हो, तो उन सब चीज़ों को भूलो और किसी पर्सन के थ्रू शायद कुछ चीज़ें हुई हैं तो उन्हें माफ़ करो, ठीक है। क्यों? क्योंकि माफ़ करना अपने आप को हील करना है यहाँ पर, ठीक है। जितना आप माफ़ करोगे उतना लोगों को आप, उतनी आप अपने आप को हील कर पाओगे और उतनी ही ज़्यादा आप अपनी, अपने अंदर देखोगे कि आप करुणा से भरे हुए हो, प्यार से भरे हुए हो, ठीक है। उतनी आप अपनी बाउंड्री को, एक जो सीमित दायरा होता है ना हमारा, उसको आप कट कर पाओगे यहाँ पर, ठीक है। ये चीज़ें आपकी डेस्टिनी में लिखी हुई हैं कि आपको कोई भी रंजिश या कोई भी गिला शिकवा आपको अपने अंदर स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है। उन सब चीज़ों को भुला दो। क्यों? क्योंकि आप है ना पाइल वन, बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हो आप और एक हो आपके ये ब्लेस्ड हो आपके, आप जो भी आप मांगोगे ईश्वर से आपको मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको अपनी ट्रू सेल्फ से जुड़ने की ज़रूरत है। डार्कनेस से ऊपर उठो, लाइट की प्रकाश की तरफ यहाँ पर जाओ, क्योंकि एंजल्स का सपोर्ट है आपके साथ, ईश्वर का सपोर्ट है, ये आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है। जो कुछ हुआ है उस चीज़ को भूल दो, अपने आप को हील करो, ठीक है। अपनी बाउंड्रीज को कट करने की ज़रूरत है, कोई बाउंड्री आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, क्योंकि बोला जा रहा है कि प्रेम है ना, प्यार सबसे बड़ी एक वो कुदरत की एक देन होती है, इसकी कोई सीमा नहीं होती, इसका कोई दायरा नहीं होता है। इसीलिए आपको बोला जा रहा है कि जितना आप लोगों को माफ़ करोगे उतनी आपका एक दायरा और फैलेगा, उतना आप अपने आप को हील कर पाओगे, ठीक है। अगर आप कुछ बड़ा करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जो आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है वो देखो, यहाँ पर इतनी इजी आपके साथ में नहीं जुड़ेंगी चीज़ें, टाइम है, टाइम पर जुड़ेंगी, लेकिन उसके लिए अपने आप को रेडी करना पड़ेगा, ठीक है। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैं इसको यहीं पे कट करती हूँ और स्टॉप करती हूँ। और आई होप आपसे ये रीडिंग रेजोनेट हो, अगर होती है तो please like comment subscribe. Thank you, thank you so much. और प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करो। Thank you, thank you so much and bye pile one. Hi pile number two. तो जिसने भी ये हैप्पी फैमिली का कार्ड चूज़ किया है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ कि आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा है, जो लिखा हुआ है और वो आपको मिल के रहेगा, क्या मिल के रहेगा जो लिखा हुआ है, ओके। तो यहाँ पर मैं आपकी रीडिंग स्टार्ट कर रही हूँ। और पाइल टू वीडियो को प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब। और जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख लेना, ओके। तो इस कार्ड से मैं यहाँ पर आपके लिए यही देख रही हूँ कि आप है ना, आपकी एक चेन है, ठीक है। आप, आप शायद ऐसे पर्सन हो पाइल टू के कि आप है ना सबके साथ खुश रहना ज़्यादा पसंद करते हो, सबको लेकर चलने में आपको ज़्यादा खुशी मिलती है। शायद आप अकेले अकेले रहकर शायद आप खुश नहीं रह सकते हो। पाइल टू आपके लिए मैं यहाँ पर यही देख रही हूँ, आपकी डेस्टिनी में यही लिखा हुआ है कि जितना आप सबको साथ लेकर चलोगे उतनी ही ज़्यादा आप हैप्पी रहोगे, उतनी ही ज़्यादा आप खुश रहोगे। क्योंकि आपकी खुशी अकेले में, एक टाइम था शायद आपने बहुत ज़्यादा अकेले में टाइम निकाला है और वो शायद कुदरत ने आपको दिया है ताकि आप अपने आप को जानो, अपने आप को समझो। कहते हैं ना इनर वर्क, इनर वर्क क्या होता है कि जब हम अंदर तक अपने आप को झांक लेते हैं, ठीक है, समझ लेते हैं। और ये इसमें है ना आ, एक ऐसे नहीं हो जाता, इसमें टाइम लगता है, बहुत लंबा टाइम लग जाता है उसमें। और बहुत कहते हैं ना हम अलग हो जाते हैं, सबसे अलग हो जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर वही सब चीज़ें आपने बहुत कुछ किया है और फाइनली यहाँ पर आपको पता चला है कि आप, आप क्या हो, आप ये हो कि आपकी डेस्टिनी में ये लिखा हुआ है कि आप सबको साथ लेकर चलोगे, सबको बहुत ज़्यादा, क्यों? क्योंकि आपकी सोल ऐसी है कि आपको अकेले में, शायद आपके पास अकेले में बहुत सारी चीज़ें हैं, सब कुछ है आपके पास, लेकिन आप शायद उस चीज़ का आनंद नहीं ले पाते हो, ना ही उस चीज़ को एक उस चीज़ को फील नहीं कर पाते, उस चीज़ को खुश आ, कैसे होते हैं वो शायद आपको महसूस नहीं होता होगा। आपका ऐसा मानना है कि मेरे पास अगर दो चीज़ें हैं तो उसको मिल बांट कर शेयर करना और उसमें जो खुशी मिलती है वो, वो, वो आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि आप है ना टीम वर्क, लोगों के साथ घुलना मिलना, बातें करना, शेयर करना, खुश रहना और अपनी एक चेन बना लेना, ठीक है। एक चेन मतलब हाँ इससे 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 इससे, तो ये आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है। और बहुत ज़्यादा शायद आप अपनी खुद की फैमिली में भी ये सब चीज़ें आप बहुत अच्छे से लागू करते हो। आप सबको अपनी फैमिली में सबको खुश देखना चाहते हो, सबको प्यार देना चाहते हो, सबको लेकर, चाहे बूढ़ा हो चाहे बच्चा हो, चाहे आपके फैमिली में कोई भी हो, यहाँ पर ये आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि बहुत ज़्यादा आप अपनी आ, आपकी जो ऊर्जा देख रही हो ना मैं, आपकी एनर्जी वो बहुत पॉजिटिव है पाइल टू, और बहुत पॉजिटिविटी के साथ आप सबको लेकर बहुत आगे की तरफ चलते हो और बहुत एक कहते हैं ना कि हाँ, एक चाहे कोई भी पर्सन हो कि हाँ मैं, अगर कोई बोल दे आपको कि मुझसे यहाँ पर हेल्प की ज़रूरत है, मुझे आपकी हेल्प चाहिए, तो बस उसका हाथ पकड़ लेना, वो एक चेन बन गई आपकी, ओके, वो एक चेन बनी है और फिर आप उसको लेकर आगे की तरफ जाते हो, जिसमें आपकी ये खुशी है। आप जानते हो कि मुझे कहाँ पर खुश है और ईश्वर आपको उन सब चीज़ों से जोड़ रहा है जहाँ पर आपकी खुशियाँ हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है। और प्लस आप अपनी फैमिली, एक डेस्टिनी में लिखा है कि आपका बहुत अच्छा परिवार, खुशियों भरा परिवार जिसमें सब कुछ है, एक प्यार है, पैसा है, केयरिंग है और एक दूसरे की चीज़ों को, भावनाओं को, दिल को समझना और दिल तक, किसी चीज़ तक, वो <laughs> दिल से दिल तक, ओके। तो यहाँ पर मैं आपकी डेस्टिनी में मैं देख रही हूँ कि बहुत ज़्यादा हर तरह की खुशियाँ हैं आपकी फैमिली में, प्यार है। आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि एक हैप्पी फैमिली, ओके। तो यहाँ पर इस कार्ड से मैं आपके लिए यही बता रही हूँ। मैं देखती हूँ यहाँ पर कार्ड से। Thank you thank you thank you so much. Pile two की डेस्टिनी में क्या लिखा हो, पाइल टू की डेस्टिनी क्या है जो मिलकर रहेगा। ये आपको आपकी जो आ, हो सकता है आपके जो बच्चे हैं, आपकी जो रिलेशन है, आप चाहते हो कि बहुत काफ़ी बेटर हो, अच्छे हो, तो आपके लिए यही है कि जितना आप सबको सपोर्ट करोगे, जितने आप हैप्पी रहोगे और जितने आप, माय गॉड, आप देख रहे हो ये भी हैप्पी फैमिली है और ये भी हैप्पी फैमिली है। फोर ऑफ वैंड्स, ठीक है, एंड सेवन ऑफ वैंड्स। मैं बताऊंगी अभी आपको, मैं कार्ड्स यहाँ पर सारे निकाल लेती हूँ। Thank you universe, thank you, thank you so much. Devil, devil जी आ गए हैं पाइल टू। <laughs> ये क्यों आ गए हैं <laughs> इतनी इतनी लाइट एनर्जी में। Thank you universe, thank you, thank you so much. चलो मैं अभी इन कार्ड्स को ही क्लियर करती हूँ आपको। हम्म, यहाँ पर देखो, मैं आपको बताऊं कि आपकी फैमिली में पाइल टू और आपकी एनर्जी जो कि देखो यहाँ पर मैं ये एक चीज़ और बता देती हूँ कि जिसके अंदर जितनी पॉजिटिविटी होती है ना, उसके इर्द गिर्द उतनी ही नेगेटिविटी एनर्जीज घूमती रहती है। ओके, सुना है ना कि जहाँ ईश्वर है, जहाँ सकारात्मकता है, पॉजिटिविटी है, वहाँ नेगेटिविटी भी है, नकारात्मकता भी है। ओके, आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो पाइल टू, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज हैं आपकी। क्यों? क्योंकि आप है ना, आपकी सोच बहुत अलग है और आपका कुछ भी करने का तरीका, रंग ढंग मुझे काफ़ी डिफरेंट नज़र आ रहा है यहाँ पर। ओके, लेकिन यहाँ पर आप इतने इतने पॉजिटिव, इतने खूबसूरत, इतना अच्छा आपका नज़रिया, इतनी अच्छी सोच, लेकिन यहाँ डेविल जितनी आपके अंदर मतलब एक कहते हैं ना कि एक नकारात्मकता और एक सकारात्मकता, दोनों चीज़ें मैं यहाँ पर आपकी देख रही हूँ कि आपके आपके इर्द गिर्द शायद कुछ चीज़ें ऐसी होती होंगी जिसमें आपको काफ़ी आप डिस्टर्ब होते हो और काफ़ी अपने आप को शायद मेंटली ऐसी चीज़ों से आप स्टक हो जाते हो, परेशान हो जाते हो, जहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आपको थोड़ा सा उन सब चीज़ों से अपने आप को सेफ करने की ज़रूरत है। आपको अपनी एक जो फैमिली है ना आपकी, बहुत हैप्पी फैमिली, बहुत पॉजिटिविटी है आपके परिवार में, हो सकती है यहाँ पर सब अपनी अपनी उससे मैसेज लेंगे यहाँ पर, ठीक है, अपनी अपनी सिचुएशन के अनुसार। तो उस चीज़ को आपको एक बाउंड्री बनाने की ज़रूरत है, ठीक है। क्यों? क्योंकि पता है आपकी डेस्टिनी में ये लिखा हुआ है, ये है लिखा हुआ है, लेकिन कहते हैं ना कि जब हमें चीज़ें पता चलती हैं, समझ में आती है, तो हम उसके लिए एक्शन लेते हैं। ओके, हम अगर कोई मानो हमारी फैमिली की तरफ गलत इंटेंशन से आता है, गलत इरादों से आता है, गलत उससे आता है, तो हम क्या करते हैं, एक प्रोटेक्शन शील्ड में डालते हैं, उसके लिए हम स्टैंड लेते हैं, उसके लिए हम खड़े हो जाते हैं। तो आपकी डेस्टिनी में यही लिखा हुआ है कि जब जब आपके ऊपर किसी किसी नेगेटिव एनर्जीज या कुछ भी आपके फैमिली या आपके अराउंड कोई भी चीज़ें ऐसी आती हैं, तो आप उसके लिए स्टैंड लोगे और आप उसके लिए एक कहते हैं ना अपने परिवार के लिए एक एक ऐसा काम करोगे कि हाँ बस पहले पहले मुझसे मेरे पास आओ और फिर मेरी फैमिली के पास यहाँ पर जाना, ठीक है। टोटली आप एक अपने अपनी फैमिली का एक कहते हैं ना सुरक्षा गार्ड, मैं यहाँ पर वो सारी चीज़ें देख रही हूँ। आप अपनी फैमिली को बहुत प्रोटेक्ट करके रखते हो क्योंकि शायद आप अपनी फैमिली को बहुत प्यार करते हो, उन्हें सुरक्षित रखना चाहते हो, उन्हें प्यार देना चाहते हो। लेकिन आपकी डेस्टिनी में ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं कि जितना आप मेंटली शायद कोई आ, आपकी फैमिली में होगा कि मेंटली बहुत ज़्यादा कोई डिस्टर्ब रहता है, बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, तो उन सब चीज़ों को भी आपको हैंडल यहाँ पर करने की ज़रूरत है, ठीक है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं आपके साथ जो आपके आपको हैंडल करने की ज़रूरत है। आपको खुद को अपने आप को बचाने की ज़रूरत है और खुद के साथ आपको एक सुरक्षित घेरे में भी रखने की ज़रूरत है और अपनी फैमिली से भी अपने आप को उस उनको रखने की ज़रूरत है यहाँ पर, जो कि बहुत शायद किसी की ये एक आपने शायद अपने पास्ट में या आपकी फैमिली ने या आपने खुद ने एक बहुत ज़्यादा ऐसे चीज़ों को फेस किया है जो कि बहुत ज़्यादा एक नेगेटिव चीज़ें ने आपके ऊपर इफ़ेक्ट आया है, बहुत सारी एनर्जीज़ का यहाँ पर, ठीक है। लेकिन कहते हैं ना कि जब हम चाहे कितनी भी नकारात्मकता हो, चाहे कितनी भी गलत चीज़ें क्यों ना हो हमारे साथ में, लेकिन जब हम पॉजिटिव होते हैं, जब हम चीज़ों को बैलेंस करना जानते हैं, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने खुद के लिए एक स्टैंड लेते हैं, खड़े होते हैं, एक उसके लिए काम करते हैं, एक प्रोटेक्शन का काम करते हैं, तो डेफिनेटली हम उसके उन सब चीज़ों से दूर हट जाते हैं जो हमारी फैमिली के ऊपर अटैक डालता है और एक चीज़ों को, एक खुशियों को आने से रोकता है और फैमिली में एक प्यार एक जो रहता है ना, शायद किसी किसी के लिए मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि किसी की फैमिली में बहुत ज़्यादा किसी का एक नज़र दोष भी हो सकता है, जो किसी कहते हैं ना कि हाँ नज़र लग जाना, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर देख रही हूँ। तो आप लोगों को यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में है कि बहुत ज़्यादा कहते हैं ना आपकी फैमिली पे अटैक आना, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा या ऐसी चीज़ों को फेस करना, लेकिन यहाँ पर कहते हैं जब हम स्टैंड लेते, खड़े रहते हैं, एक्शन लेते हैं, तो बहुत सारी चीज़ों को आप बैलेंस भी करते हो। एक टाइम होता है जिसे फेस करना होता है, वो आपने किया है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपको मेंटली आप बहुत, या आपकी फैमिली में कोई डिस्टर्ब रहा है तो उसने, आपने उसको बहुत हेल्प की है, क्योंकि आप है ना बहुत पॉजिटिव हो। ओके, आपके अंदर इतनी पॉजिटिविटी है कि आप इजीली किसी भी सिचुएशन को आप हैंडल कर सकते हो और, और आपने अपनी फैमिली को एक प्रोटेक्शन यहाँ पर अपना एक बना कर रखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। वैनिटी, आप शायद आपकी फैमिली में एक ऐसी चीज़ें भी हैं जो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव भी हैं और नेगेटिव भी हैं यहाँ पर, ठीक है। तो वो सारी चीज़ों को आपको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। आपकी डेस्टिनी में आप, मैं ये कहूँ कि आपकी फैमिली को कह देना कि फैमिली के ऊपर इफ़ेक्ट आना और उस चीज़ को आपने वर्क किया है, एक्शन लिया है और उन सब चीज़ों को साइड करते हुए आप बहुत ज़्यादा एक अपने लिए और अपनी फैमिली के यहाँ पर बहुत कुछ कर पाए हो। यहाँ पर यहाँ पर आपकी एक कहते हैं ना कि जब हम अपनी अपने लिए स्टैंड लेते, खड़े होते, तो बहुत सारी चीज़ों की हम न्यू बिगनिंग करते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पर, ठीक है। एंजल्स आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प करते हैं, आपको बैलेंस करने में, आपकी, आपके प्यार में, आपकी खुशियों में। ये आपकी चीज़ें हैं जो आपको बहुत ज़्यादा, अगर, अगर आप मेंटली डिस्टर्ब रहे हो, बहुत ज़्यादा अपसेट रहे हो, तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा एक प्रोटेक्शन भी मिला है, ठीक है, उन सब चीज़ों से बाहर आने के लिए आपको ग्रेटिट्यूड, बिल्कुल जो मैं बोल रही थी, प्रोटेक्शन मिला है आपको। यहाँ पर आपको वो एंजल्स आपको बहुत ज़्यादा गाइड किए हैं, बहुत ज़्यादा आपको एक प्रोटेक्शन शील्ड में डाल कर रखा हो। आपकी डेस्टिनी में यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका अगर जो टाइम आपका गलत था, एक नेगेटिविटी थी या कुछ भी ऐसी कह लो आपके थॉट्स की, आपके विचारों की, जिसकी वजह से या किसी के साथ कुछ कार्मिक चीज़ें भी जुड़ी हुई हो सकती हैं, तो उसका भी इफ़ेक्ट आपने देखा है आपकी फैमिली के ऊपर। तो वहाँ पर आपने अपने कहते हैं ना कि जब हम अपनी फैमिली के लिए एक प्रोटेक्शन का काम करते हैं तो डेफिनेटली हम उसमें सफल होते हैं, सक्सेस होते हैं और फिर हम बहुत सारी चीज़ों को हम जान लेते हैं वहाँ पर। तो ये आपकी डेस्टिनी में यही है कि आप एक चेन का काम करते हो, ठीक है, सबको साथ में लेके चलते हो, चाहे आपके साथ कोई कितनी भी चीज़ें क्यों ना हो। यहाँ पर मैं किसी की हेल्थ बहुत ज़्यादा फैमिली में ख़राब होते हुए देख रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा आप आपने क्या करा है ना, उसको एक साथ में लेके चले हो उसको। एक आपकी एनर्जीज इतनी पॉजिटिव है कि आप नेगेटिव को भी पॉजिटिव कर देते हो आप, ठीक है, क्योंकि आप आपकी सोच, आपके विचार कुछ अलग ही मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। या आपकी डेस्टिनी में ये लिखा हुआ है कि आपका हार्ट चक्रा बहुत ज़्यादा ओपन है, आपका थ्रोट चक्रा भी यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा ओपन देख रही हूँ, आपका थर्ड आई चक्रा मैं बहुत ओपन देख रही हूँ, आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा काफ़ी एक्टिव है, क्योंकि आपकी एनर्जी बहुत पॉजिटिव है, इसीलिए आप नेगेटिविटी से भी आप लड़ के आप उनको प्रोटेक्ट करके अपनी फैमिली को आप बाहर निकाल के लेके आते हो। ओके, यहाँ पर मैं एनर्जी डेक से लेती हूँ आपके लिए। आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि जब जब आप परेशान रहोगे, निराश रहोगे, हताश रहोगे या एंजाइटी में रहोगे, तब तब आपको एंजल्स और यूनिवर्स आपको गाइड करेंगे। यूनिवर्स आपको बहुत ज़्यादा आपको गाइड करेगा। आप है ना बहुत एक आपका हार्ट चक्रा बहुत ओपन है, इसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा मतलब किसी भी नेगेटिव को पॉजिटिव में एक तब्दील कर सकते हो। ओके, यहाँ पर आपकी बहुत ज़्यादा आप the garden and the gate, बिल्कुल यहाँ पर आप है ना एक आपका मैं यही देख रही हूँ कि आप है ना बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करते हो। हमेशा पॉजिटिव सोचना, पॉजिटिव चीज़ों को देखना और उन सब चीज़ों से अपने आप का एक कनेक्शन ले पाना, ठीक है। आपकी नज़रें है ना बहुत अच्छा अच्छा शायद देखती हैं या सुनती हैं या सोचती हैं, ठीक है। जब हम कहते हैं ना कि जब हम यूनिवर्स के साथ हमारा कनेक्शन रहता है तभी हम इतना सब कुछ पॉजिटिव यहाँ पर हो पाते हैं, ठीक है। और तभी हम अपनी फैमिली को और अपनी दूसरे अदर पर्सन को हम बहुत खूबसूरती से यहाँ पर बाहर निकाल के ले पाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको बटरफ्लाइज अभी बहुत नज़र आ रही होंगी, वो कुछ यूनिवर्स या एंजल्स आपको मैसेज देना चाहते हैं तो उस सब चीज़ों को इग्नोर ना करो, थोड़ा सा ध्यान देने की कोशिश करो। यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि आप है ना एक ऐसे पर्सन हो जो हमेशा लेकर दूसरों को लेकर चलने वाले और दूसरों को एक प्रोटेक्ट करने वाले, एक ऐसी एनर्जीज में यहाँ पर देख रही हूँ। आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि जब भी कुछ बुरा वक्त आएगा आप उसको बहुत अच्छे से संभालोगे, अच्छे से गाइडलाइंस दोगे और बहुत खूबसूरती के साथ काम करोगे यहाँ पर, ठीक है। विक्ट्री आपकी डेस्टिनी में यही लिखा हुआ है कि जब भी कोई बुरा वक्त आपके पास साथ होगा या आपको कोई आगे बढ़ने से रोकेगा या आपकी फैमिली पे आ, कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जहाँ पर आप सक्सेस वहाँ पर आपको मिलेगी, आप उन सब चीज़ों से बाहर निकल के आओगे, अपने आप को बैलेंस भी करोगे, क्योंकि आपके अंदर एक बहुत ज़्यादा सन है यहाँ पर, पेशेंस है यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि आपके अंदर बहुत ज़्यादा आप एक ऐसी एनर्जीज है जो यूनिवर्स को आपसे जोड़ के रखती है, ठीक है। यहाँ पर विक्ट्री है क्योंकि आपकी डेस्टिनी में बहुत ज़्यादा आपकी फैमिली में सफलता है, सक्सेस है, और किसी की हेल्थ में कुछ प्रॉब्लम थी तो उसमें भी आपको निजात यहाँ पर देखते हुए मिलेगी। फैमिली में किसी का एक कुछ मेंटली कोई प्रॉब्लम में है तो वहाँ पर एक मिरेकल्स आपकी लाइफ में यहाँ पर होता हुआ मैं देख रही हूँ, उसकी रिकवरिंग है यहाँ पर, जो कि एक कहते हैं ना टाइम पीरियड है, एक कार्मिक पैटर्न से निकलता हुआ मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है, ठीक है। ओके, अर्थ कनेक्टेड, यहाँ पर देखो आपके लिए बोला जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप ग्राउंडेड रहोगे, ओके, उतनी ही ज़्यादा आपकी एनर्जी बैलेंस यहाँ पर रहेगी, ठीक है। अगर आप कहीं कुछ और थोड़ा सा देखो ह्यूमन बीइंग है, हो जाती है हमारी एनर्जीज इधर उधर बिखर जाती हैं, तो वहाँ पर वापस उस स्टेज पर आओ, ग्राउंडेड रहो, ठीक है। मदर गाया, ठीक है, यहाँ पर उससे आपका कनेक्शन काफ़ी अच्छा है। जितना आप ग्राउंडेड रहोगे, जितना ज़्यादा आप अर्थ से कनेक्शन आपका बना रहेगा, उतनी ही ज़्यादा आपके अंदर पॉजिटिविटी यहाँ पर रहेगी। ओके, ये आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है। माय गॉड, आप कितने प्यारे हो सकते हो ना, लिटरली आप बहुत, मुझे आपकी एक खूबसूरत सा चेहरा मुझे आपके सामने सामने मुझे नज़र आ रहा है। शायद शंकर भगवान के आप भक्त हो सकते हो और काफ़ी ग्राउंडेड पर्सन हो, इसीलिए आपके अंदर इतनी पॉजिटिविटी है। आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि आप बहुत ज़्यादा एक अपने आप को तो बैलेंस रखते हो और दूसरों को भी बैलेंस रखते हो। Physics inside ordinary, your third eye is open, see truth for what is it, follow your intuition. यहाँ पर देखो आपके लिए बोला जा रहा है कि आपकी थर्ड आई ओपन है, ठीक है। ये जो मैं बता रही हूँ ना, आपका थर्ड आई भी जो कि मैंने बोल दिया है सब कुछ, आपके चक्रास में यहाँ पर बहुत बैलेंस देख रही हूँ, इसलिए आप इतने पॉजिटिव हो, इसलिए आप अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कर पाते हो। यहाँ पर आ, बिल्कुल एक नहीं कर पा रहे हो, अगर कुछ सिचुएशन ऐसी चल रही है आपकी फैमिली से रिलेटेड, तो आपकी डेस्टिनी में ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं कि आप सब अगर अलग-अलग हो तो फिर से आप एक फैमिली होएगी, फिर बैलेंस होगे, फिर एक साथ रहोगे और बहुत सारी खुशियाँ हैं आपकी फैमिली से रिलेटेड, क्योंकि आपको सब पता है, आप सब जानते हो, क्योंकि यहाँ पर कार्ड्स निकला है, आपकी थर्ड आई बहुत ज़्यादा ओपन है, आप सब कुछ पता है, सच्चाई क्या है, आप हर चीज़ को देख सकते हो, ठीक है। बस आपको करना क्या है, आपको अपनी इंट्यूशन को यहाँ पर फॉलो करने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा आप, इसीलिए यहाँ पर कार्ड्स निकला था कि आपको बोला जाता है जितना ज़्यादा ग्राउंडेड रहोगे उतना ज़्यादा आप पीस में रहोगे, शांति में रहोगे, एनर्जी बैलेंस रहेगी। एनर्जी बैलेंस रहेगी तो उतनी आपकी थर्ड आई भी यहाँ पर एक्टिव रहेगी। बस अपनी इंट्यूशन को फॉलो करो, जितना ज़्यादा आप अपनी इंट्यूशन पे ट्रस्ट करोगे, इनर वॉइस सुनोगे, उतनी ज़्यादा आपके अंदर और पॉजिटिविटी और उतना ही ज़्यादा ज्ञान आपके अंदर आता चला जाएगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर वन कार्ड्स और लूँगी मैं। Thank you, thank you so much. क्या डेस्टिनी में लिखा हुआ जो मिल के रहेगा। देखो यहाँ पर अगर आपके साथ फैमिली से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम चल रही है, कोई परेशानी चल रही है, तो डोंट वरी, बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ। पूरी पॉजिटिविटी आएगी, खुशियाँ भी आएगी और हैप्पी फैमिली भी होगी, प्यार भी होगा, हर चीज़ होगी। सिर्फ आप बैलेंस रहो और अपनी इंट्यूशन को फॉलो करो। यह आपकी डेस्टिनी में लिखा है, सक्सेस है, सफलता है यहाँ पर, और वो चीज़ें आपको मिल के रहेंगी। Okay, commander call to action. यहाँ पर सिर्फ आपके लिए बोला जा रहा है कि आपको करना क्या है, सिर्फ आपको अर्थ पे रहो, ठीक है, ग्राउंडेड रहो, बैलेंस रखो और अपने आप को चार्ज करना है, ठीक है। और आपने जो भी सीखा है उसको बोलने की ज़रूरत है। आपने अभी तक जो भी महसूस किया है, वो जितना भी काम किया है आपने अपने ऊपर, उसको बताना है, एक्सप्लेन करो उसको। बस आपको अब एक्शन लेना है और उस चीज़ को विस्तार से सारी चीज़ों को फैलाना है यहाँ पर। अब एक्शन आपको लेने के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपके अंदर बहुत पॉजिटिविटी है, आपकी थर्ड आई ओपन है, आप बहुत कुछ कर सकते हो, आप बहुत ज़्यादा आपके अंदर पॉजिटिविटी है। सिर्फ आप अपने आप को चार्ज करो और जो भी आपने महसूस किया है, ओके, जिन चीज़ों को भी आप महसूस करते हो उसे एक्सप्लेन करो, उसे बताओ। टाइम आपका है यहाँ पर। आपकी डेस्टिनी में ये लिखा हुआ है कि जो भी एक्सपीरियंस करोगे, ठीक है, उसे आप फैलाओगे, उसे बताओगे। एक बहुत ज़्यादा मैं किसी की फेमस एनर्जी भी देख रही हूँ, बहुत जल्दी कोई फेमस होने वाला है, बहुत जल्दी कोई कुछ बड़ा यहाँ पर करने वाला है, ठीक है। किसी चीज़ के कमांडर बनते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सक्सेस है यहाँ पर, ग्रोथ है यहाँ पर, पॉजिटिविटी है यहाँ पर। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग। मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ, जो आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है। ओके, तो thank you, thank you so much. और वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। And bye.